नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है चौदह फरवरी, दिन बुधवार। खबरों के बढ़ने से पहले आप सभी को Basant Panchami की हार्दिक शुभकामनाएं। अब एक नजर सुर्खियों पर। बिहार का बजट हुआ पेश, साल धूमधाम से मनाई जाएगी Saraswati Puja. राशन कार्ड बनवाने के लिए श्रमिक करे आवेदन। बिहार के सबसे अमीर जिले की सूची आई सामने। patna में सक्षमता परीक्षा को लेकर शिक्षकों ने किया प्रदर्शन। रील बनाने पर कंटेंट क्रिएटर्स को मिलेगा सम्मान। इंग्लैंड के पूर्व बल्लेबाज ने भारतीय टीम को दी चेतावनी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Indian Coast Guard में नाविक के पदों पर निकली भर्ती। नाविक भर्ती की प्रक्रिया Indian Coast Guard के लिए शुरू हो चुकी है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website join Indian coast guard dot C D S C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। यह भर्ती कुल 260 पदों पर आई है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 27 फरवरी 2024 है। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के लिए जरूरी है कि उन्होंने मैथ और फिजिक्स विषयों के साथ बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की हो। साथ ही उनकी न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 22 वर्ष होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित वर्गों को इसमें छूट दिए जाएंगे। इस भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना को देख सकते हैं। आज के दिन सभी माता सरस्वती की पूजा कर उनसे आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। विद्या की देवी कही जाने वाली माँ सरस्वती की आराधना में आज हर कोई डूबा रहेगा। इस दिन बसंत ऋतु की शुरुआत होती है। इसके अलावा इस दिन पीले रंग के कपड़े पहनने का विशेष महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक इसी दिन माँ सरस्वती की उत्पत्ति हुई थी। यह दिन छात्र, कला, संगीत आदि क्षेत्रों से जुड़े लोगों के लिए बेहद ही खास होता है। इस दिन सुबह उठकर स्नान करना चाहिए, साथ ही देवी को फूल अर्पित कर पूजा करना चाहिए। बिहार की बात करें तो Saraswati Puja पर राज्य में सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम रहेंगे। बिहार का बजट हुआ पेश। बिहार के उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री सम्राट चौधरी ने विधानसभा में बजट पेश किया है। इसमें महिलाओं के पोषण का खास ख्याल रखा गया है। साथ ही जानकारी दी गई है कि स्कूलों के ड्रॉप आउट में कमी दर्ज की गई है। यह बजट दो लाख अठहत्तर हजार करोड़ का है। राज्य में गरीबी में कमी आई है। दो करोड़ से अधिक लोग गरीबी रेखा से बाहर निकले हैं। इसमें अठारह दशमलव एक तीन फीसदी की गिरावट हुई है। वहीं राष्ट्रीय स्तर पर यह गिरावट नौ दशमलव आठ नौ फीसदी की है। सम्राट चौधरी ने कहा है कि सरकार का फोकस विकास पर है। बिहार का विकास दस दशमलव चार है और ये देश में सबसे अच्छा है। सरकार ने कृषि रोड मैप को लागू किया है। कृषि और सावर्ती के क्षेत्र में एक दशमलव दो लाख करोड़ का के व्यय का लक्ष्य है। सरकार ने ग्रामीण इलाकों में हर घर नल का कृषि और सावर्ती के क्षेत्र में एक दशमलव दो लाख करोड़ के व्यय का लक्ष्य है। सरकार ने ग्रामीण इलाकों में हर घर नल का जल पहुंचाया है। यहाँ पर्यटन की संभावना को देखते हुए पर्यटन नीति को लागू किया गया है। IT क्षेत्र में भी रोजगार को बढ़ाने के लिए कोशिश हुई है। वित्त मंत्री ने विकास के लिए प्रोत्साहन राशि देने का ऐलान किया है।
राशन कार्ड बनवाने के लिए श्रमिक करे आवेदन। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत राशन कार्ड से कई श्रमिक वंचित हैं। ई श्रम पोर्टल पर पंजीकृत ऐसे सभी श्रमिक राशन कार्ड बनवाने के लिए अपने प्रखंड के आरटीपीएस काउंटर पर आवेदन जमा कर सकते हैं। साथ ही राशन कार्ड को बनवाने के लिए RC online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। इस प्रक्रिया में किसी भी तरह की परेशानी होने पर संबंधित अनुमंडलीय पदाधिकारी से संपर्क किया जा सकता है, जबकि किसी भी तरह की शिकायत के लिए विभागीय हेल्पलाइन नंबर एक नौ छह सात या एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह एक नौ चार पर संपर्क किया जा सकता है। मालूम हो कि बिहार सरकार की सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की ओर से ये जानकारी दी गई है। बिहार बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा में सेंटर पर आधे घंटे पहले पहुंचना जरूरी। बिहार बोर्ड की मैट्रिक की परीक्षा 15 फरवरी से शुरू हो रही है। यह परीक्षा 23 फरवरी तक चलेगी। एग्जाम सेंटर पर आधे घंटे पहले प्रवेश करना जरूरी है। वहीं परीक्षा केंद्र पर देरी से आने पर एंट्री नहीं दी जाएगी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इसको लेकर सूचना जारी किया है। पहली पाली की परीक्षा सुबह के साढ़े नौ बजे से शुरू होगी। इसके लिए नौ बजे तक परीक्षा केंद्रों पर पहुंचना होगा। दूसरी पाली की परीक्षा के लिए डेढ़ बजे तक ही एंट्री मिलेगी। उसके बाद परीक्षा दो बजे से ली जाएगी। बोर्ड ने कहा है कि परीक्षा से वंचित रहने पर परीक्षार्थियों की जवाबदेही होगी। बोर्ड ने परीक्षा लेने वाले पदाधिकारी, कर्मी और छात्रों के अभिभावक से अनुरोध किया है कि परीक्षार्थी केंद्र में पहले पहुंचे, ये सुनिश्चित किया जाए। रील बनाने पर कंटेंट क्रिएटर्स को मिलेगा सम्मान। सरकार की ओर से नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड्स का आयोजन किया जा रहा है। 20 अलग अलग कैटेगरी में ये अवार्ड दिए जाएंगे। इसमें 21 फरवरी 2024 तक नॉमिनेशन किया जा सकता है। भारत सरकार ने इसके लिए नॉमिनेशन मांगा है। वेबसाइट www.mygov.in पर इसके लिए पेज तैयार हुआ है। इसमें लिखा गया है कि आपका कंटेंट देश के लोगों को प्रभावित करता है और हमारे पास इस प्रभाव को और अधिक प्रभावी करने का मौका है। इसके लिए innovate India dot my G O V dot in पर जाना होगा। नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड 2024 के विकल्प में जाकर नॉमिनेशन करना संभव है। फोन नंबर और ओटीपी से लॉगिन करना होगा। समय पर कुपोषण की जांच हो पाएगी संभव। एंथ्रोमेट्रिक माप से समय पर कुपोषण की जांच करना संभव है। बिहार सरकार के समाज कल्याण विभाग ने इसको लेकर जानकारी दी है। बताया गया है कि पोषण की स्थिति को जानने के लिए ये एक प्रचलित तरीका है। मानव शरीर के सामान्य मानक जैसे वजन, लंबाई, ऊंचाई की मदद से स्थिति की ग्रेडिंग की जानकारी मिल जाती है। वहीं अगर उम्र के अनुसार किसी की लंबाई, ऊंचाई या वजन नहीं बढ़े तो ये कुपोषण के लक्षण होते हैं। सरकार की ओर से सलाह दी जाती है कि पाँच साल तक के सभी बच्चों को शारीरिक माप की जांच करनी चाहिए। वहीं अधिक जानकारी के लिए आंगनबाड़ी सेविका या आशा से संपर्क किया जा सकता है। इसके लिए website I C D S online dot B I H dot N I C dot in पर विजिट कर सकते हैं। बिहार के सबसे अमीर जिले की सूची आई सामने। बिहार सरकार ने आर्थिक सर्वेक्षण की रिपोर्ट जारी की है। इसमें यह बात निकलकर सामने आई है कि patna बिहार का सबसे अमीर जिला है, जबकि sheohar सबसे गरीब जिला है। वहीं बेगूसराय अमीरों में दूसरे नंबर पर है। इधर munger का स्थान तीसरा है। वहीं अररिया जिला गरीबों में दूसरे स्थान पर है, तो sitamarhi का स्थान तीसरा है। इसमें प्रति व्यक्ति आय भी निकलकर सामने आई है। इसमें अड़तीस जिलों की रैंकिंग को बताया गया है। इसके अनुसार राज्य में प्रति व्यक्ति आय उनचास हजार छह सौ सैंतीस रुपए है। वहीं patna में प्रति व्यक्ति आय एक लाख चार हजार इकतालीस रुपए है। sheohar में प्रति व्यक्ति आय अठारह हजार नौ सौ अस्सी रुपए है। अररिया में ये आंकड़ा उन्नीस हजार सात सौ पंचानवे रुपए का है। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे खुदा बख्श लाइब्रेरी के बारे में। यह लाइब्रेरी देश के सबसे प्राचीन पुस्तकालयों में से एक है, जो बिहार की राजधानी patna में देखने को मिलती है। बौद्धिक संपदाओं में ये लाइब्रेरी काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। इस लाइब्रेरी में प्राचीन पांडुलिपियों और दस्तावेजों का विशाल संग्रह देखने को मिलता है। साथ ही यह इस्लामी और भारतीय विद्या संस्कृति के संदर्भ में प्रमुख स्थानों में से एक है। इस लाइब्रेरी के पास हिंदी की पहली डिक्शनरी होने का गौरव भी प्राप्त है। इस पुस्तकालय में लगभग इक्कीस हजार प्राचीन पांडुलिपियां हैं और दो दशमलव पाँच लाख मुद्रित पुस्तकों का एक अनूठा भंडार है। यदि आप इतिहास और पुस्तक प्रेमी हैं तो यहाँ भ्रमण के लिए आ सकते हैं। patna में सक्षमता परीक्षा को लेकर शिक्षकों ने किया प्रदर्शन। बिहार में नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा का विरोध कर रहे हैं। इन्होंने जमकर प्रदर्शन किया है। वहीं चल रही मीडिया खबरों के अनुसार patna में पुलिस ने इन पर लाठीचार्ज किया है। इनकी मांग है कि बिना किसी शर्त के इन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए। इसी मांग को लेकर इन्होंने विधानसभा को घेरने का ऐलान किया था। साथ ही शिक्षा विभाग के आदेश के बाद भी ये गर्दनी बाग धरना स्थल पर जमा हो गए। राज्य के कई इलाकों से यहाँ शिक्षक पहुंचे। मालूम हो कि शिक्षक ये भी मांग कर रहे हैं कि इन्हें ऐच्छिक स्थानांतरण दिया जाए। नियोजित शिक्षकों की मांग है कि यह जिस विद्यालय में कार्यरत हैं वहीं पर इन्हें बिना किसी शर्त के राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाए। इनका कहना है कि इन्होंने पात्रता परीक्षा दी है, इसके बाद दक्षता परीक्षा दी है, इसके बाद इन्हें कोई और परीक्षा अब नहीं देनी है। चंद्रमा पर एक और चंद्रयान भेजने की नासा कर रहा तैयारी। अमेरिका का अंतरिक्ष एजेंसी नासा चंद्रमा पर चंद्रयान उतारने वाला है। नासा अपनी नोवा सी लैंडर को चंद्रमा पर भेजने की तैयारी में जुटा है। इस मिशन का नाम I am एक है। चंद्रयान की सतह पर पेलोड पहुंचने के लिए तैयार हो चुका है। इसकी माला पार्ट एक क्रिएटर सॉफ्ट लैंडिंग की तैयारी है। इस मिशन पर दुनिया भर के वैज्ञानिकों की नजर टिकी हुई है। नोवी सी लैंडर चांद के साउथ पोल से करीब 300 किलोमीटर दूर वाले पॉइंट पर पहुंचेगा। माला पार्ट मासिफ से ये काफी नजदीक है। यही इसकी खासियत भी है। आर्टेमिस तीन मिशन के लिए नासा की ओर से तेरह जगहों पर विचार किया जा रहा है। इसमें से मैला पार्ट भी एक स्थान है। बताया जाता है कि यह स्थान चंद्रमा की ध्रुवीय संसाधनों को खोजने के लिए भी खास है। जल के साथ ही बर्फ की खोज पर भी नजर रखी जाएगी। कहा जा रहा है कि इस मिशन के बाद आगे के मिशन के लिए भी सफर काफी आसान हो जाएगा। नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा में फेल होने पर नहीं जाएगी नौकरी। बिहार के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि सक्षमता परीक्षा में फेल होने पर नियोजित शिक्षकों की नौकरी नहीं जाएगी। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। इन्हें सेवा मुक्त करने को लेकर अभी तक सरकार ने किसी भी प्रकार का कोई निर्णय नहीं लिया है। शिक्षा विभाग की कमेटी ने इसको लेकर अनुशंसा जरूर की है, लेकिन बिहार सरकार की ओर से इसको लेकर कोई विचार नहीं किया गया है। सरकार ने ऐसा कोई फैसला नहीं लिया है। आपको बता दें कि सक्षमता परीक्षा में फेल होने के बाद नौकरी जाने के फैसले का शिक्षक विरोध कर रहे हैं। इन्होंने विधानसभा के घेराव की चेतावनी भी दी थी। ऐसे में शिक्षा मंत्री ने नियोजित शिक्षकों को लेकर सब कुछ साफ कर दिया है।
बिहार में अगले एक साल में आठ लाख लोगों को नौकरी देने का लक्ष्य होगा पूरा। बिहार में अगले एक साल में आठ लाख लोगों को नौकरी देने का लक्ष्य पूरा होगा। इसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि साल 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले राज्य सरकार 10 लाख लोगों को नौकरी देगी। सरकार अपना लक्ष्य पूरा कर लेगी। मुख्यमंत्री ने बताया कि सरकार का 10 लाख लोगों को नौकरी देना तय है। सीएम ने कहा है कि सात निश्चय पार्ट दो में हमने 10 लाख नौकरी देने का लक्ष्य रखा है। वहीं पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के दावे को सीएम नीतीश कुमार ने गलत बताया है। उन्होंने कहा है कि राजद के सत्ता में आने के बाद काम नहीं हुआ है। यह एनडीए की पहले की सरकार में ही तय हो गया था। प्रदेश के कुछ हिस्सों में मेघ गर्जन या वज्रपात की संभावना। बीते दिन बिहार के कई हिस्सों में बारिश की स्थिति देखी गई। बारिश के कारण किसान परिवारों को सतर्क रहने की सलाह दी गई है। हालांकि प्रदेश में आज और कल भी बारिश की संभावना है, इसलिए किसानों को सलाह दी जा रही है कि कटे हुए फसल को खुले में ना रखें, पानी और नमी से फसल का बचाव करें। आज प्रदेश के लगभग सभी हिस्सों में कुछ स्थानों पर बारिश की संभावना हो सकती है। साथ ही प्रदेश के कुछ हिस्सों में मौसम को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। मौसम विभाग ने बताया है कि प्रदेश के कुछ हिस्सों में मेघ गर्जन या वज्रपात संभव है। प्रदेश का अधिकतम तापमान 24 से 26 डिग्री और न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। बिहार में पहली बार नेशनल स्कूल गेम्स भारोत्तोलन प्रतियोगिता का आयोजन। बिहार में पहली बार सड़सठवीं नेशनल स्कूल गेम्स भारोत्तोलन प्रतियोगिता का पटना में भव्य शुभारंभ हुआ। School games federation of India और बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के संयुक्त तत्वाधान में इसका आयोजन हुआ है। ये प्रतियोगिता 16 फरवरी तक पाटलिपुत्रा खेल परिसर में आयोजित की गई है। देश के 26 राज्यों से 426 से ज्यादा अंडर 17 आयु वर्ग के बालक एवं बालिका इसमें भाग ले रहे हैं। 104 प्रशिक्षक और प्रबंधक भी इसमें शामिल हुए हैं। बिहार सरकार के खेल विभाग के निदेशक महेंद्र कुमार ने प्रतियोगिता का उद्घाटन किया है। इस मौके पर इन्होंने कहा है कि यह बिहार के लिए बहुत खुशी और गर्व की बात है कि school games federation of India ने पहली बार पांच खेलों की मेजबानी का अवसर बिहार को दिया है। वहीं उद्घाटन समारोह के कार्यक्रम का संचालन और अतिथियों का स्वागत बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के प्रशिक्षक केशव कुमार ने किया है। मास्टर सूची की मदद से तुरंत ट्रेन का टिकट करे बुक। भारत में हर दिन करोड़ों लोग ट्रेन की यात्रा करते हैं। इसमें अनारक्षित और आरक्षित दोनों श्रेणी से यात्रा करने वाले लोग शामिल हैं। वहीं कंफर्म टिकट के लिए महीने पहले से टिकट बुक करना शुरू हो जाता है। तत्काल टिकट को बुक करना मुश्किल होता है, यह महंगी भी होती है। आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर और रेलवे स्टेशन के आरक्षण केंद्र से भी रेलवे का टिकट बुक हो सकता है। इसके अलावा आईआरसीटीसी की वेबसाइट या ऐप पर मास्टर लिस्ट बनाने का ऑप्शन होता है। इसमें यात्री के नाम और अन्य डिटेल्स को लिखना होता है। इसकी मदद से तत्काल टिकट बुक करने के दौरान डिटेल नहीं भरना होगा। इसकी जानकारी पहले ही दी जा सकती है। साथ ही पेमेंट के समय भी टाइम की बचत होती है।
बिहार के सभी बच्चों को मिल रही प्राथमिक शिक्षा। बिहार के सभी बच्चों को प्राथमिक शिक्षा मिल रही है। इस दौरान बच्चा स्कूल नहीं छोड़ रहा है। बिहार सरकार के आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 में ये बात सामने आई है। वहीं साल 2022-23 में ये संख्या दो दशमलव सात सात फीसदी थी। इसके बाद ये एक अच्छा संकेत है। माध्यमिक स्तर की बात करें तो यह साल 2015-16 की तुलना में स्कूल छोड़ने वाले बच्चों में 40 प्रतिशत तक की गिरावट दर्ज की गई है, जबकि उच्च माध्यमिक और माध्यमिक में लड़कियों की गिरावट दर काफी कम है। ताजा सर्वे में ये बातें सामने आई हैं कि पटना, पूर्वी चंपारण और गया में सर्वाधिक स्कूल है। राज्य में शिक्षकों की नियुक्ति ने कई रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। इस कारण शिक्षा विभाग में भी सकारात्मक सुधार देखने को मिला है। जमुई में 18 कार्टन शराब के साथ सात तस्कर गिरफ्तार। जमुई जिले में झाझा पुलिस ने 18 कार्टन शराब के साथ सात तस्करों को गिरफ्तार किया है। बताया जाता है कि ये शराब झारखंड के झरिया धनबाद से lakhisarai लाई जा रही थी। इस दौरान पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई की है। इस दौरान दो लग्जरी कार और पिकअप को भी जब्त किया गया है। झाझा के डीएसपी राजेश कुमार ने इस बात की पुष्टि की है। वहीं सभी तस्कर पुलिस को देखकर भागने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इन्हें खदेड़ कर पकड़ लिया गया है। पुलिस ने टीम का गठन करके तस्करों को पकड़ा है। तलाशी के दौरान पांच मोबाइल फोन सहित तीन वाहनों में रखे 18 कार्टन शराब को पकड़ा गया है। नंदकिशोर यादव ने विधानसभा के स्पीकर पद के लिए किया नामांकन। बिहार विधानसभा के स्पीकर पद के लिए नंदकिशोर यादव ने नामांकन कर दिया है। एनडीए की नई सरकार में इस बार भी भाजपा का स्पीकर होगा। मालूम हो कि पिछले कार्यकाल में विजय कुमार सिन्हा स्पीकर थे। इस बार उन्हें डिप्टी सीएम बनाया गया है। पटना साहिब से भाजपा विधायक नंदकिशोर यादव को बिहार विधानसभा के स्पीकर पद के लिए चयनित किया गया है। आपको बता दें कि नंदकिशोर यादव पटना के ही रहने वाले हैं और इन्होंने पटना नगर निगम के पार्षद चुने जाने से अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत की थी। यह लंबे समय तक बिहार में पथ निर्माण विभाग का कार्यभार संभाल चुके हैं। यह स्वास्थ्य मंत्री और पर्यटन विभाग में मंत्री भी रह चुके हैं। यह भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं। इन्होंने नेता प्रतिपक्ष की भी भूमिका निभाई है। रोहिणी आचार्य ने नीतीश कुमार पर साधा निशाना। लालू यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। साथ ही उन्होंने कहा है कि जब भी आईने में खुद की तस्वीर देखोगे तो तेजस्वी के विकास की लंबी लकीर देखोगे। रोहिणी ने तेजस्वी यादव की तारीफ करते हुए कहा कि सत्रह महीने के कार्यकाल में बिहार में ऐतिहासिक काम हुआ है। आपको बता दें कि इससे पहले राजद ने सरकार के काम का क्रेडिट तेजस्वी यादव को दिया था। कामों को गिनाकर कहा गया था कि आपने किया और आप ही करेंगे। आरजेडी में तेजस्वी यादव की छवि को एक काम करने वाले नेता के तौर पर देखा जा रहा है। वहीं इससे पहले तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर सदन में जमकर निशाना साधा था और कहा था कि साल 2020 में मुझसे कहा था कि नौकरी बांटने के लिए पैसे कहां से लाओगे, लेकिन हमने कहा था कि हम काम करने के लिए आए हैं।
सीएम नीतीश कुमार ने लोकसभा चुनाव में सभी सीट जीतने का किया दावा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लोकसभा चुनाव में पीएम मोदी के नेतृत्व में सभी सीट जीतने का दावा किया है। इन्होंने कहा है कि बिहार विधानसभा के 2025 के चुनाव में भी हम लोगों को अधिक सीटें आएंगी, विधायकों की संख्या 200 के पार होगी। सीएम ने आगे कहा कि बिहार में युवाओं की नौकरी और रोजगार पर फोकस है। पांच लाख तैंतीस हजार युवाओं को नौकरी दी गई है। इसके अलावा रोजगार भी मुहैया करवाई गई है। सीएम ने बताया है कि हम लोग शुरू से ही काम कर रहे हैं। पुलिस बल पहले से कम था, अब बहाली हो रही है। सरकार हर तरह से लोगों की सेवा कर रही है। शिक्षा, स्वास्थ्य, कृषि हर क्षेत्र में काम हुआ है। इन विभागों में लोगों की संख्या बढ़ाई गई है। राज्य में पुल और पुलिया का निर्माण करवाया गया है। पंचायतों में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। इंग्लैंड के पूर्व बल्लेबाज ने भारतीय टीम को दी चेतावनी। बिहार के पूर्व बल्लेबाज इयान बेल ने भारतीय टीम को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि पांच मैचों की सीरीज में इंग्लैंड की टीम ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है। फिलहाल ये श्रृंखला एक एक की बराबरी पर है। दूसरे मैच में इंग्लैंड की टीम ने अच्छा प्रदर्शन किया है, हालांकि उन्होंने जीत हासिल नहीं की। पंद्रह फरवरी को दोनों ही टीम अच्छा प्रदर्शन करना चाहती है। पूर्व बल्लेबाज ने कहा है कि टीम इंडिया इंग्लैंड की बैटिंग को देखते हुए चिंतित है। पूर्व क्रिकेटर ने बताया कि ऐसा नहीं है कि भारत के खिलाड़ी के पास प्रतिभा की कमी है, लेकिन इस समय टीम अधिक दबाव में होगी। कहा जा रहा है कि जैसे जैसे ये सीरीज आगे बढ़ेगी वैसे वैसे एक से बढ़कर एक मुकाबले देखने को मिलेंगे। वहीं राजकोट में खेला जाने वाला मैच कप्तान बेन स्टोक्स के करियर का सौवां टेस्ट मैच होगा। यहां तक पहुंचने वाले ये सोलहवें खिलाड़ी हैं। इंग्लैंड टीम के लिए पंद्रह अन्य खिलाड़ी इस मुकाम तक पहुंच चुके हैं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष पंद्रह सौ छप्पन में पंजाब के गुरदासपुर जिले के कालानौर में अकबर की ताजपोशी हुई थी। आज के दिन वर्ष सोलह सौ अट्ठाईस में शाहजहां आगरा की गद्दी पर बैठे थे। आज के दिन सोलह सौ अंठावन में दिल्ली की सत्ता हथियाने वाले मुगल वंश के आपसी संघर्ष में दारा ने वाराणसी के पास बहादुरपुर की लड़ाई में सूजा को पराजित किया था। आज के दिन वर्ष अठारह सौ इक्यासी में भारत के पहले होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज कोलकाता में स्थापना हुई थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ इकतीस में महान क्रांतिकारी भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को लाहौर में एक जेल में फांसी की सजा दी गई थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में कपिल देव ने चार सौ विकेट और पाँच हजार रनों का रिकॉर्ड बनाया था। आज के दिन वर्ष दो हज़ार पाँच में वीडियो शेयरिंग वेबसाइट यूट्यूब की शुरुआत हुई थी। आज के दिन वर्ष दो हज़ार आठ में नैयर मसूद को उनकी कहानी संग्रह तउस चमन की मैना के लिए वर्ष दो हज़ार सात में सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे केंद्र सरकार के नाम पर दावा किए जा रहे इस योजना के बारे में। इंटरनेट के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी खबरें सही हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में एक और ऐसी खबर है जो वायरल हो रही। दरअसल एक यूट्यूब चैनल गवर्नमेंट ज्ञान द्वारा एक वीडियो के जरिए यह दावा किया जा रहा है कि केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना चलाई जा रही है और इस योजना के तहत बेटियों के खाते में पांच लाख रुपए दिए जाएंगे। लेकिन बता दें कि हमने इस खबर की पड़ताल शुरू की तो हमने पाया कि यह खबर पूरी तरह से फर्जी है। इस खबर को पीआईबी द्वारा भी सोशल मीडिया एक्स के आधिकारिक हैंडल पर शेयर किया गया है, जहां पीआईबी ने भी इस खबर को फर्जी बताया है। इसलिए ऐसे किसी भी खबर को शेयर करने से बचें।
जीमेल पर आने वाले सभी स्पैम मैसेज से मिलेगी राहत। कई बार हम अपने जीमेल पर आने वाले स्पैम मैसेज से काफी परेशान हो जाते हैं, लेकिन अब जीमेल अपने ग्राहकों को इस परेशानी से छुटकारा देने के लिए योजना तैयार कर रहा। इस नई योजना के तहत स्पैम पॉलिसी बल्क सेंडर्स को यूजर्स को ज्यादा ईमेल भेजने से रोकती है। इस नए नियम के तहत गाइडलाइन में कहा गया है कि बल्क सेंडर्स को जून 2024 तक सभी कॉमर्शियल और प्रमोशनल ईमेल के लिए वन क्लिक अनसब्सक्राइब बटन चालू करना होगा। यह बटन ईमेल पर मुख्य भाग में साफ तौर पर नजर आनी जरूरी है। इससे अब आप ईमेल पर आने वाले बेवजह के स्पैम मैसेज से भी परेशान नहीं होंगे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, भारत में भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है दस फरवरी, ऑप्शन बी है ग्यारह फरवरी, ऑप्शन सी है बारह फरवरी, ऑप्शन डी है तेरह फरवरी। इसका सही उत्तर है तेरह फरवरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में रेल, सड़क और पेयजल परियोजनाओं का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है उड़ीसा, ऑप्शन सी है पंजाब, ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। इसका सही उत्तर है मध्य प्रदेश। संगीत नाटक अकेडमी कहाँ दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र स्थापित करेगी? Option A Hyderabad, option B है बेंगलोर, ऑप्शन सी है कोची, ऑप्शन डी है अमरावती। इसका सही उत्तर है हैदराबाद। बिहार के किस जिले में बिहुला त्योहार को विशेष रूप से मनाया जाता है? ऑप्शन ए है पटना, ऑप्शन बी है nalanda, ऑप्शन सी है दरभंगा, ऑप्शन डी है भागलपुर। इसका सही उत्तर है भागलपुर। बिहार की जलवायु कैसी है? ऑप्शन ए है आर्द्र उपोष्ण कटिबंधी जलवायु, ऑप्शन बी है शुष्क जलवायु, ऑप्शन सी है भूमध्य रेखीय जलवायु, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है आर्द्र उपोष्ण कटिबंधी जलवायु। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है सुकुमार सिंह बादल, एम कुमार, मोहम्मद साकिर हुसैन, मंजू देवी, रंजीत मिश्रा, भरत प्रसाद, राजकिशोर महतो, सुकुमार सिंह बादल, सादुल्ला पालवी, इंद्रदेव कुमार, लक्ष्मी मेहता, शोभानंद ठाकुर, रवि कुमार राम, शकील यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार हमारे द्वारा हर सुबह प्रस्तुत किए जाने वाले 25 खबर में क्या सुधार की आवश्यकता है?
आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।